हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये BPSC PREVIOUS YEAR QUESTION का संग्रह है। उन्नीस सौ बानवे से अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को DISCUSS करेंगे। हम लोग जो है कृषि उद्योग और विविध से जुड़े जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को DISCUSS कर रहे हैं। इससे पहले वाले सेशन में प्रश्न संख्या 30 तक हम लोगों ने DISCUSS कर लिया था। आज का जो सेशन है 31 से स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए 31 जो प्रश्न है पूछा गया कि बिहार में पटसन उद्योग की पट्टी कहां पर स्थित है। बिहार में पटसन उद्योग की जो पट्टी है वो कहां पर स्थित है, इसका सही जवाब क्या होगा बताइए। बिहार में पटसन उद्योग की जो पट्टी है वह है उत्तरी जो पूर्वी बिहार है, उत्तर पूर्वी बिहार के जो मैदान है यहाँ पे पटसन उद्योग की जो पट्टी है स्थित है। यहाँ पे सबसे ज्यादा पटसन का उत्पादन किया जाता है, यानी बी ऑप्शन जो है आपका केवल दूसरा बिल्कुल सही ऑप्शन है। बिहार में पटसन उद्योग पूर्णिया, कटिहार, सहरसा, दरभंगा में फैला हुआ है, जिसमें उत्तर पूर्वी बिहार, पूर्णिया और कटिहार पटसन उत्पादन के प्रमुख केंद्र हैं। पूर्णिया जो है बिहार में कुल जूट उत्पादन का लगभग 70% तक उत्पादन करता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। प्रश्न संख्या जो है नेक्स्ट है 32, बिहार में पहली चीनी मिल कहां स्थापित हुई? बिहार में पहली चीनी मिल कहां पर स्थापित हुई? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा महरौरा, मरहौरा। देखिए पहली आधुनिक चीनी मिल 1904 में सारण जिला के महरौरा में बनी थी, जबकि बिहार में चीनी का पहला कारखाना 1840 ईस्वी में बेतिया में डचों के द्वारा प्रारंभ किया गया था। किसके द्वारा? तो डचों के द्वारा। कहां पर? बेतिया में। कब? तो 1840 में। ये बिहार में पहला चीनी का मतलब कि चीनी का पहला कारखाना था। 33 नंबर है, बिहार का एक इस्पात कारखाना है। ये उन्नीस सौ चौरानवे का प्रश्न है। उस समय बिहार और झारखंड एक थे, तब की बात की जा रही है। तो बिहार का एक इस्पात जो कारखाना है वह है जमशेदपुर में। जमशेद, जमशेद जी नवा, देखिए जमशेद जी जो नसवानजी टाटा थे, इन्होंने बिहार के जमशेदपुर में इस्पात कारखाना के निर्माण के लिए जो है स्थान का चयन किया, स्थल का चयन किया। यहां पर जो है 1907 में एक इस्पात कारखाने की स्थापना की गई थी। जमशेदपुर इस्पात संयंत्र भारत का सबसे बड़ा एकीकृत निजी इस्पात संयंत्र है और यह वर्तमान में कहां पर है? तो झारखंड राज्य में है। इस बात को ध्यान में रखिएगा।
चौंतीस नंबर है, छोटा नागपुर पठार की मुख्य फसल क्या है? छोटा नागपुर पठार में जो है मुख्य रूप से जो फसल उत्पादित की जाती है, फसल बोया जाता है, वो किसका फसल होता है? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा चावल का। केवल पहला सही है। छोटा नागपुर पठार की जो मुख्य फसल है वो चावल है। इसके अतिरिक्त अगर बात करें तो गौण रूप में या कह सकते हैं थोड़ा बहुत जो है अन्य फसलों को भी उग, मतलब उगा, उगाया जाता है या उत्पादित किया जाता है। पैंतीस नंबर है, बिहार राज्य की मुख्य नगद फसल कौन सी है? नगदी फसल कौन सी है बिहार की? बताइए, ऑप्शन को देख लीजिए। इसका सही जवाब हो जाएगा गन्ना। बिहार की मुख्य नकदी फसलें गन्ना है, तंबाकू है, जूट और मिस्ता है। इन सभी नकदी फसलों में मूल्य और उत्पादन के हिसाब से गन्ना प्रथम स्थान पर है। छत्तीस नंबर है, बिहार में औद्योगिक वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए कौन प्रमुख वित्तीय संस्था है? बिहार में औद्योगिक वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए प्रमुख वित्तीय संस्था है कौन सा है? तो बिहार राज्य वित्त निगम, यानी सी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। इसके बारे में अगर बात करें तो बिहार में औद्योगिक सहायता प्रदान करने के लिए बिहार राज्य वित्त निगम की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। तो आ, बिहार में औद्योगिक सहायता प्रदान करने के लिए उन्नीस सौ चौवन में बिहार राज्य वित्त निगम की स्थापना की गई थी, याद रखिएगा। सैंतीस नंबर है, जातिवाद पर आधारित आतंकवादी सेना की राजनीति निम्नलिखित राज्य में है। कास्ट बेस्ड जो है टेररिस्ट की राजनीति निम्नलिखित राज्य में है। किस राज्य में है? जाति पर आधारित आतंकवादी सेना की राजनीति। इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा बिहार, ऑप्शन ए। ये कब पूछा गया था? 1999 में। जातिवाद पर आधारित आतंकवादी सेना बिहार की सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक स्थिति की जो है देन है। किसकी? सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक स्थिति की। राजपूतों ने बिहार के भोजपुर जिले में 1929 में प्रथम जातिवादी सेना कुइयर सेना, कौन सी सेना? कुइयर सेना का गठन किया। इसके बाद बिहार में इस प्रकार की कई जाति विशिष्ट आधारित सेनाओं का गठन किया गया, जिनमें मुस्लिम, पठानों, राजपूतों के द्वारा गठित सनलाइट सेना, कुर्मियों के द्वारा गठित भूमि सेना, यादव के द्वारा गठित लौरिक सेना और भूमिहारों के द्वारा गठित सेना जो थी वो रणवीर सेना आदि प्रमुख थी। अड़तीस नंबर है, बिहार राज्य के चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में बिहार राज्य के जो चुनाव आयुक्त हैं, कमेंट करके बताना है कौन है। ये ये जो क्वेश्चन है बिहार राज्य के जो चुनाव आयुक्त का जो क्वेश्चन है ये 2001-2 में पूछा गया था। उस समय के दौरान अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा एम एल मजमूदार। इसके बाद जो वर्तमान में है उसको आप कमेंट करके बता सकते हैं क्या सही जवाब होगा।
तो देखिए श्री एम एल मजमूदार जो थे 26 नौ 2000 से 28 तीन 2003 तक जो है बिहार के चुनाव आयुक्त रहे। वर्तमान में डॉक्टर दीपक प्रसाद बिहार राज्य के निर्वाचक आयुक्त हैं। बिहार राज्य के निर्वाचक आयुक्त कौन है? डॉक्टर दीपक प्रसाद। उनचालीस से निम्नलिखित में से कौन बिहार और झारखंड के सह राज्यपाल हैं? बिहार और झारखंड के सह राज्यपाल कौन है? 2001 और 2002 के दौरान यह प्रश्न पूछा गया था। इसका सही जवाब हो जाएगा विनोद कुमार पांडे। उस समय के दौरान अगर बात करें तो उस समय जो थे बिहार और झारखंड के सह राज्यपाल कौन थे? विनोद कुमार पांडे थे। प्रश्न काल में विनोद कुमार पांडे बिहार और झारखंड के सह राज्यपाल थे। 2007 के पूर्व बिहार के चार राज्यपालों का नाम जो है आप देख सकते हैं, उनका कार्यकाल भी दिया गया है। श्री वेद कुमार मारवाह, डॉक्टर सरदार बुट्टा सिंह, श्री गोपाल कृष्ण गांधी और इसके बाद चौथा थे श्री रामकृष्ण सूर्यभान गवई। 2009 से 2000 मतलब कि ये 22 छह 2009 से 1 सात 2008 तक का है क्रम। वर्तमान में फागू चौहान बिहार के राज्यपाल हैं, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मतलब कि मिला लीजिएगा, दो हज़ार आठ है, दो हज़ार नौ होना चाहिए था, ठीक है, तो एक बार चेक कर लीजिएगा। इसके बाद प्रश्न संख्या 40 है, अटल बिहारी वाजपेयी सरकार के द्वारा किसे बिहार का गवर्नर नियुक्त किया गया था? अटल बिहारी वाजपेयी सरकार के द्वारा किसे बिहार का गवर्नर नियुक्त किया गया था? तो अटल बिहारी वाजपेयी ने किसे बिहार का गवर्नर नियुक्त किया था? तो सुंदर सिंह भंडारी को। अटल बिहारी वाजपेयी जो सरकार थी इनके द्वारा सुंदर सिंह भंडारी को बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया गया था, गवर्नर नियुक्त किया गया था। सुंदर सिंह भंडारी सत्ताईस चार उन्नीस सौ अंठानवे से पंद्रह तीन उन्नीस सौ निन्यानवे तक ये बिहार के राज्यपाल रहे। इकतालीस है, बिहार पर बकाया ऋण कितना है? ये प्रश्न कब पूछा गया था? दो हजार एक दो में पैंतालीसवें बीपीएससी प्री में। बिहार पर उस समय जो बकाया ऋण था वो कितना था और वर्तमान में कितना है, इन दोनों बातों को ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहां से प्रश्न पूछने की काफी ज्यादा मतलब काफी कह सकते हैं संभावना है, ज्यादा संभावना है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। बिहार पर जो बकाया ऋण था उस समय दो हजार एक दो के दौरान वो था सैंतीस हजार छह सौ तिरपन करोड़, सैंतीस हजार छह सौ तिरपन करोड़, ठीक है, ये ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। संदर्भ स्रोतों में तत्कालीन जो समय है, इस समय अगर बात करें जो 2001-2 का जो दौर था उस समय बकाया ऋण सैंतीस हजार छह सौ तिरपन करोड़ था। दो हजार इक्कीस बाईस यानी प्रेजेंट के अनुसार अगर बात करें तो 2020-21 में बिहार पर कुल बकाया जो है आप देख सकते हैं लाखों में है, कितना है तो दो लाख सत्ताईस हजार एक सौ छियानवे करोड़ रुपया।
बहुत ज्यादा है। बयालीस नंबर है, केंद्रीय मंत्री परिषद में वर्तमान में बिहार के कितने सांसद सम्मिलित हैं? केंद्रीय मंत्री परिषद में वर्तमान में बिहार के कितने सांसद सम्मिलित हैं? समय को देखिए, ये कब प्रश्न पूछा गया था? तो उन्नीस सौ छियानवे में यह प्रश्न पूछा गया था। उस समय अगर बात करें तो उस समय इसका सही जवाब हो जाएगा डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। लेकिन वर्तमान के संदर्भ में भी आपको देखना है। 2021, 7 जुलाई 2021 को मंत्रिमंडल पुनर्गठन के बाद केंद्रीय मंत्री परिषद में बिहार के कुल छह मंत्री हैं, जिसमें से चार कैबिनेट मंत्री हैं और दो राज्य मंत्री हैं। 43 है, विगत वर्षों में बौद्ध भिक्षु बिहार में आंदोलन करते रहे हैं, नियंत्रण प्राप्त करने को बताइए, नियंत्रण प्राप्त करने को क्या है? विगत वर्षों में बौद्ध भिक्षु जो थे बिहार में आंदोलन करते रहे, नियंत्रण प्राप्त करने को जो है गया के महाबोधि मंदिर का नियंत्रण प्राप्त करने को, यानी किस किसके ऊपर नियंत्रण प्राप्त करने के लिए बौद्ध भिक्षु बिहार में जो है आंदोलन करते रहे, तो गया के जो महाबोधि मंदिर है इस पर नियंत्रण प्राप्त करने के लिए। कुछ वर्षों में, यानी विगत वर्षों के दौरान अगर बात करें तो कुछ वर्षों के आ, कुछ वर्षों के मतलब कि कुछ वर्षों पहले बौद्ध भिक्षु गया के महाबोधि मंदिर पर नियंत्रण को प्राप्त करने के लिए बिहार में आंदोलन कर, कर, कर रहे थे। सर्वप्रथम श्रीलंका के बौद्ध भिक्षु अंगारिका धम्मपाला ने अठारह सौ इक्यासी में यह मांग की कि गया के जो महाबोधि मंदिर है इस पर बौद्ध भिक्षुओं का नियंत्रण होना चाहिए था। अखिल भारतीय महाबोधि मंदिर मुक्ति समिति के अध्यक्ष नागार्जुन सुराई सेसाई ने संयुक्त राष्ट्र संघ के शरणार्थी उच्चायुक्त के समक्ष भी महाबोधि मंदिर पर बौद्ध भिक्षुओं के नियंत्रण संबंधी मांग रखी थी। चौवालीस नंबर है, पटना महा, पटना जो महानगर पालिका है इसमें वार्डों की संख्या कितनी है? पटना में जो महानगर पालिका है इसमें वार्डों की संख्या कितनी है? तो पटना महानगर पालिका में वार्डों की संख्या 75 है, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। पटना नगर निगम की स्थापना उन्नीस सौ बावन को पटना नगर निगम अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा की गई थी। 45 है, बिहार में पागल खाना कहां पर स्थित है? बिहार में पागल खाना कहां पर स्थित है? देखिए, जब बिहार और झारखंड एक थे तब ये प्रश्न पूछा गया था, 1999 का ये प्रश्न है। उस समय अगर बात करें या प्रेजेंट में भी बात करें तो रांची में जो है Ranchi institute of neuropsychiatry and allied sciences जो है रांची के कांके नामक स्थान पर अवस्थित है, यानी रांची में जो है पागल खाना अवस्थित है और रांची झारखंड की राजधानी है। 46 है, बिहार में लोकसभा में सांसदों की संख्या कितनी है? बिहार में लोकसभा में सांसदों की जो संख्या है कितनी है? उन्नीस का ये प्रश्न है। उन्नीस सौ पंचानवे के दौरान अगर बात करें तो बिहार में लोकसभा में सांसदों की संख्या जो थी वो 54 थी। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, प्रेजेंट का याद रखिएगा। तत्कालीन संयुक्त बिहार में लोकसभा की चौवन सीटें थीं। 15 नवंबर 2000 में झारखंड राज्य निर्माण के उपरांत बिहार में लोकसभा की 40 सीटें रह गई हैं। 15 नवंबर 2000 के पूर्व स्थिति को अगर देखें तो लोकसभा चौवन सीटें, राज्यसभा में 22 सीटें। 15 नवंबर 2000 के बाद की जो स्थिति है इसके अनुसार अगर बात करें तो बिहार में लोकसभा की 40 सीटें और राज्यसभा की 16 सीटें हैं। शेष सीटें नवनिर्मित झारखंड को हस्तांतरित हो गई है। 47 नंबर है, बिहार से लोकसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? प्रेजेंट वाला याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आ, इसके बारे में कुछ ही सेकंड पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था। इसका सही जवाब हो जाएगा 54, आ, जो कि प्रश्न है उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे के दौर का। तो 54 प्रेजेंट में कितना है? 40 और 16, याद रखिएगा 40 सीटें लोकसभा की है, 16 सीटें राज्यसभा की। बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? ये भी सेम प्रश्न है, आपको पता है, इसका सही जवाब क्या होगा। बिहार से लोकसभा के लिए, ये 2015 का प्रश्न है। 2015 में ये प्रश्न पूछा गया कि बिहार से लोकसभा के कितने सदस्य चुने जाते हैं, तो लोकसभा से 40 और राज्यसभा से 16, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, यहां से कई बार प्रश्न पूछे भी गए हैं। 49 है, बिहार में प्रस्तावित महिला आयोग की अध्यक्षता कौन करेगा? बिहार में प्रस्तावित महिला आयोग की अध्यक्षता कौन करेगा? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, डी ऑप्शन। किसी राज्य महिला आयोग की अध्यक्षता या अध्यक्ष नियुक्त होने के लिए आयोग की अध्यक्षता को विशिष्ट क्षेत्रों जैसे सामाजिक कार्यकर्ता, शिक्षा, चिकित्सा और विधि से होना चाहिए। वर्तमान में राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष सुश्री दिलमणि मिश्रा है। सही विकल्प डी है। 50 नंबर है, जमशेदपुर किस नदी के किनारे जो है अवस्थित है? जमशेदपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है बताइए। इसका सही जवाब हो जाएगा जो जमशेदपुर है वह स्वर्ण रेखा नदी के किनारे बसा हुआ है, अवस्थित है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के तट पर अवस्थित है। यहाँ टाटा इस्पात उद्योग की स्थापना की गई है। इस उद्योग को पानी की आपूर्ति स्वर्ण रेखा नदी से प्राप्त होती है। इसके बाद प्रश्न संख्या 51, हाल ही में बिहार से कौन सा नया राज्य बना है? हाल ही में यानी 2001-2 के संदर्भ में यह प्रश्न पूछा गया था, यानी जब बिहार और झारखंड एक थे तब का प्रश्न है। तो हाल ही में बिहार से कौन सा राज्य नया बना? वो था झारखंड राज्य। कब? तो 15 नवंबर 2000 को झारखंड बिहार से अलग होकर जो है 28वें राज्य के रूप में स्थापित हो गया। 52 है, झारखंड बनाने के लिए बिहार को किस वर्ष विभाजित किया गया था? झारखंड बनाने के लिए बिहार को किस वर्ष विभाजित किया गया था? तो 15 नवंबर 2000 को। ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
बिहार का कौन सा शहर झारखंड राज्य की राजधानी बना? बिहार का कौन सा शहर झारखंड राज्य की राजधानी बना? तो आपको मालूम है इसका सही जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब है यानी झारखंड की राजधानी जो है वो है रांची, याद रखिएगा। 15 नवंबर 2000 को बिहार से कटकर नया राज्य 28वां राज्य झारखंड बना। इसकी राजधानी रांची बनाई गई। रांची ब्रिटिश काल में बिहार की ग्रीष्मकालीन राजधानी हुआ करती थी। चौवन नंबर है, झारखंड राज्य स्थापित हुआ था कब? झारखंड बिहार से कब अलग हुआ था? 15 नवंबर 2000 को, याद रखिएगा। बहुत बार यह प्रश्न भी पूछा गया है तो इसको ध्यान में रखना है। बिहार में तेल शोधन कारखाना कहां पर है? बिहार में तेल शोधन कारखाना कहां पर है बताइए, इसका सही जवाब क्या होगा? याद रखिएगा, बिहार में तेल शोधन कारखाना बरौनी में है। सी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। बिहार में बरौनी में तेल शोधन कारखाना है। रांची में भारी मशीन तथा सिंहभूम में इस्पात उद्योग की स्थापना हुई। 56 है, बिहार के निम्न जिले में सबसे बड़ा जिला है। बिहार के निम्न जिले में सबसे बड़ा जो जिला है वह है आपका गया। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। भारत सरकार के अनुसार अगर बात करें तो संबंधित जिलों का जो क्षेत्रफल है, पटना का 3202 वर्ग किलोमीटर, गया का 4976 वर्ग किलोमीटर, समस्तीपुर का 2904 किलोमीटर, दरभंगा का दो हज़ार दो सौ उनासी वर्ग किलोमीटर। विकल्प के अनुसार अगर बात करें तो सबसे बड़ा जो जिला है क्षेत्रफल के दृष्टि से वो है गया, किंतु बिहार का क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ा जनपद पश्चिमी चंपारण है। इसका एरिया जो है 5228 वर्ग किलोमीटर है। 57 है, इनमें से कौन सा जिला झारखंड राज्य में शामिल नहीं है? वह कौन सा जो जिला है जो झारखंड में सम्मिलित नहीं है, वह है आपका डी ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं। यानी गोड्डा, रांची और बोकारो ये तीनों ही जिले झारखंड राज्य के जिले हैं, झारखंड में सम्मिलित हैं। झारखंड राज्य की आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार वर्तमान में झारखंड में जिलों की जो संख्या है वह है चौबीस, ट्वेंटी फोर। फिफ्टी एट है, बिहार में इस्पात प्लांट का केंद्र कहां पर है? बिहार में इस्पात प्लांट, स्टील प्लांट का जो केंद्र है वो कहां पर है? तो धनबाद में है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, याद रखिएगा। इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए, प्रश्न काल के दौरान बोकारो स्टील प्लांट धनबाद में ही था, अब बोकारो अलग जिला बन चुका है, यह झारखंड राज्य में है। 59 है, दो वक्तव्य दिए गए हैं, ए और आर, कथन और कारण। कथन ए कह रहा है दक्षिण बिहार उत्तरी बिहार की अपेक्षा अधिक विकसित है। कारण आर कह रहा है कि दक्षिण बिहार में उद्योगों का विकास हुआ है। तो आपको बताना है कथन कारण में से कौन सही है, क्या एक दूसरे की व्याख्या करते हैं, दोनों सही है या कोई एक सही है, तो बताइए।
ए और आर दोनों सही है, ए की सही व्याख्या आर करता है, ठीक है। वर्तमान में अगर बात करें प्रेजेंट में दक्षिण बिहार उत्तर बिहार की अपेक्षा जो अधिक विकसित अवस्था में, डेवलप अवस्था में है। 2000 से पहले दक्षिण बिहार यानी वर्तमान झारखंड उत्तरी बिहार की अपेक्षा कम विकसित था। दक्षिणी बिहार का अल्प विकास ही अलग झारखंड राज्य निर्माण का मूल मुद्दा बना। दक्षिण बिहार खनिज प्रधान क्षेत्र रहा है। खनिजों पर आधारित उद्योग का विकास दक्षिण बिहार में अपेक्षा जो है या अपेक्षाकृत अधिक हुआ है, ठीक है। और जमशेदपुर, धनबाद, बोकारो आदि ये दक्षिण बिहार के प्रमुख औद्योगिक नगर हैं। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में बिहार से जुड़े जो इतिहास के प्रश्न हैं, यानी बिहार का जो हिस्ट्री है, इनसे अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जी।